Welcome है जी आपका पाइथन के पूरे प्रोजेक्ट्स के कोर्स के अंदर। हम इसमें प्रोजेक्ट्स को डिस्कस करेंगे पाइथन के अलग-अलग। अगर आप ये देख रहे हैं पाइथन आपको नहीं आती है तो नीचे जाके सीख लीजिए, बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। Data science, data analytics, visualisation, scraping, बहुत सारे डिफरेंट प्रोजेक्ट्स बना सकते हो। एआई के बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स बना सकते हो। एआई वाले प्रोजेक्ट्स हम आपके लिए डाल रहे हैं इस कोर्स में, वो देखिए। पाइथन का पूरा कोर्स करिए दबा के, डेटा एनालिटिक्स सीखिए, है ना। बहुत सारे कोर्सेज आपके लिए अवेलेबल हैं, चेक कर लीजिए, है ना। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो याद है कि आप थोड़ा सा एक्सप्लोरिंग माइंडसेट रखिए यहाँ पे। तो गिटहब पे, रेडिट पे आपको बहुत सारे ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो आप सर्च कर सकते हो खुद। सेकंड चीज़ यहाँ मैं बोलूँगा कि आपको यहाँ पे एआई टूल्स को यूज़ करना है, like Claude, ChatGPT and V zero. अगर आप इनको नहीं यूज़ कर रहे हैं तो आप डेफिनेटली आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इन टूल से हम तेज़ी से काम कर सकते हैं, फीचर बना सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी कर सकते हैं जो पहले नहीं कर सकते थे। तो मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दूंगा, पूरी की पूरी वीडियोस में समझाऊंगा कैसे क्या क्या करना है। वन बाय वन चलेंगे, पाइथन को समझेंगे, प्रोजेक्ट्स को देखेंगे, अलग-अलग चीज़ों को समझेंगे, माइंडसेट चेंज करेंगे और एक्सपर्ट बनेंगे इस। सबसे पहले आता है कि पाइथन की जो बैकएंड फ्रेमवर्क है सबसे फेमस, वो ये है फ्लास्क, है ना। फ्लास्क से आप बैकएंड का फ्रेमवर्क, आप बैकएंड बना सकते हो पाइथन के अंदर और बहुत आसान है। और हम क्लॉड को यूज़ करते हुए वो चीज़ बनाएंगे और हम यहाँ पे बोलेंगे make a simple backend in Flask, है ना। तो मैं आपको वो भी दिखाऊंगा, मैं आपको रियल कोड भी दिखाऊंगा इसका, जो कि हमने लिटरली अभी बनाया हुआ है, जो कि फ्लास्क की एक पूरी full stack एप्लीकेशन आपके सामने है। मैं इसमें दिखाऊंगा आपको कैसे क्या क्या फ्लास्क में होता है। आपको सिंपली एआई टूल्स का यूज़ करना है, डॉक्यूमेंटेशन पढ़नी है, छोटी मोटी टेम्पलेट्स बनानी है, राउटिंग बनानी है और आपका काम यहाँ पे डन हो जाएगा। क्विक आदत डालोगे जितना सीखने की उतना ज़्यादा आपका फ़ायदा मिलेगा। क्लॉड के अंदर चलते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे किस तरीके से इसने राउटिंग बना रखी है। तो एक आपकी सिंपल एप्लीकेशन बनेगी जिसमें हम, देखिए इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, जस्ट बना लेता हूँ एक न्यू, है ना, और उसमें देखते हैं हम कि किस तरीके से यहाँ पे काम चल रहा है। ठीक है जी, तो यहाँ पे हम इसका नाम दे देते हैं app dot app dot P Y. ठीक है जी, इसको हम कर देते हैं क्रिएट और ये हमारे लिए एक पाइथन की एप्लीकेशन आ गई है जिसको हम प्रॉपर देखेंगे किस तरीके से ये चल रही है। ठीक है जी, तो यहाँ पे क्या कर रहा है, फ्लास्क से इंपोर्ट कर रहा है। ऑब्वियसली आपको बेसिक पाइथन आनी चाहिए। यहाँ पे फ्लास्क से इसने इंपोर्ट करा, फ्लास्क जेसनिफाई रिक्वेस्ट। रिक्वेस्ट क्यों कर रहा है? रिक्वेस्ट मारने के लिए, एचटीटीपी रिक्वेस्ट कर रहा होगा डेटा के लिए। ऐप क्रिएट करी इसने फ्लास्क जो हमारी क्लास है उसके अंदर, ठीक है। क्लाइंट क्रिएट करा, क्लाइंट बोल सकते हो, है ना, ऑब्जेक्ट बोल सकते हो, whatever you want to call it. Task हमने डिफाइन करे। अब देखो यहाँ क्या डिफाइन हो रहा है, यहाँ पे एक ऐप का राउट डिफाइंड हो रहा है। राउट का क्या मतलब है कि स्लैश टास्क अगर कॉल होगा ना फ्रंट एंड से, तो ये वाली चीज हम कॉल करेंगे, है ना। टास्क स्लैश अगर एक टास्क की आईडी कॉल होगी तो हम वन टू थ्री रिटर्न करेंगे, है ना। तो ये चीज़ें आएंगी। अगर सारे टास्क चाहिए तो अगेन सारे हम क्रिएट टास्क है, ठीक है। तो पोस्ट मेथड अगर कॉल करेंगे टास्क का, अगर क्रिएट हमें करना होगा तो हम क्या करेंगे, कर देंगे सारी की सारी चीज़ें। ये गेट है, वो पोस्ट है।
ठीक है जी। और ये सिंपल नेम इक्वल मेन जो हमारा बेसिक पाइथन का रहता है। तो ये बेसिक सा एक आपका फ्लास्क की एप्लीकेशन है। तो कहीं ना कहीं मैं बोलूँगा आपको तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन बनाना है पाइथन सीखते हुए। फर्स्ट है एआई टूल को यूज़ करना है जो कि क्लॉड, सेकंड है आपको कोड करके डिप्लॉय करना है वर्सेल पे, वर्सेल डॉट कॉम पे। थर्ड है आपको डॉक्यूमेंटेशन के गो थ्रू करना है, ठीक है, मिनिमल एप्लीकेशन के गो थ्रू करो, ये मिनिमल एप्लीकेशन है बहुत ही सिंपल, ठीक है, Flask import Flask app equal Flask और ये, ठीक है, इसको गो थ्रू करो, बहुत आसान है। रन कैसे करना है, फ्लास्क ऐप हेलो रन करना है, ठीक है। इसके बाद राउटिंग बताएगा वो कैसे करनी है, राउटिंग वगैरह डिफाइन करेगा, H T M L escaping कैसे डालनी है वो सब बताएगा, है ना। तो ये सिंपल सा आपका चीज़ है। अब अगर आपको यहीं इसी से full stack एप्लीकेशन बनानी हो तो मैं आपको लेके चलता हूँ इसके। अब हम देखने वाले हैं फ्लास्क की full stack एप्लीकेशन। अब अगेन इसका कोड मत मांगने लग जाना, कोड आप करो जाके खुद ट्राई करो, इससे क्लॉड से चैट जीपीटी से खुद ट्राई करो। लिटरली मैं आपको यहाँ न्यू चैट में बना के दिखा रहा हूँ फ्लास्क की एक कंप्लीट मोंगोडीबी के साथ। तो give me a full stack application in Flask with MongoDB, ठीक है। अब क्या है कि फ्लास्क और ये सारी चीज़ों से डायरेक्टली नौकरी तो बहुत ही कम मिलेगी, बट ये है कि ये गुड टू हैव स्किल्स है, कोई ना कोई पूछ लेता है ना। तो ये सिंपल सा क्या है, मोंगोडीबी हमारा डेटाबेस है, डॉक्यूमेंट स्टाइल डेटाबेस हमारे पास अवेलेबल है, फायरबेस ये वो बहुत सारे। ये क्या कर रहा है, ये उसे लिटरली कनेक्ट कर रहा है। इतना आसान है ना आपके लिए कि आप लिटरली सोच नहीं सकते भाई, इतना आसान है। एक और क्रिएट करते हैं, ठीक है। हमने क्या करा, फुल डॉट पी वाई डाल देते हैं, ठीक है, क्रिएट करते हैं इसको, इसको गो थ्रू करते हैं क्या हो रहा है। तो H T M L C S S आ गया, फॉर्म आ गया, फॉर्म में सबमिशन डॉट प्रिवेंट कर दिया उसने ऐड टास्क में, इनपुट आ गया, input add task, add task पे क्या हो रहा होगा, अच्छा इसने व्यू की एप्लीकेशन बना दी, I don't know why, but <clears throat> ये देखो A P I dot task में ये हो रहा है, A P I dot task में पुश हो रहे हैं, blah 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 whatever. अब ये इसने क्या करा, लोकल, लोकल वाली बना दी है, टेम्पलेट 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 हमें दे दी है, है ना। अब हम क्या कर सकते हैं इससे, ये देखो ऐप डॉट पी वाई मांग सकते हैं, task manager app dot P Y ये रही हमारी, वो तो एच टी एम एल हो गई। ऐप डॉट पी वाई में क्या है, राउटिंग अगर स्लैश है तो कुछ नहीं, रेंडर कर दे, अगर टास्क है तो शो कर दे, अगर पोस्ट का मेथड है तो क्या करना है भैया, इंसर्ट कर दे, अगर एक आईडी चाहिए तो एक आईडी ले आ, Mongo dot D B, Mongo कहाँ डिफाइंड है, पास फ्लास्क अंडरस्कोर पाई मोंगो से हमने क्या इंपोर्ट कर रखा, पाई मोंगो, पाई मोंगो का क्लाइंट क्या बना दिया, मोंगो। अब मोंगो हम यहाँ यूज़ करते रहेंगे, Mongo dot D B dot task insert कर दिया जब ऐड करना है, और ऐप राउटर कहाँ से कॉल हो रहा होगा, फ्रंट एंड से कॉल हो रहा है, फ्रंट एंड में कहाँ से कॉल हो रहा है, फ्रंट एंड से कॉल ये हो रहा है, फुल डॉट पी वाई नहीं है, इसका नाम है full dot H T M L.
ठीक है, तो एच टी एम एल में अगर हम जाएंगे कहाँ कॉल हो रहा होगा, ऐड टास्क में देखो क्या कॉल हो रहा है, देखो फर्क दिखेगा। फेच में axios dot get A P I task हो रहा है, ऐड टास्क में पोस्ट हो रहा है ऐड डॉट टास्क, और हम सेंड भी कर रहे हैं टास्क को। तो ये इतना आसान है ना भाई, इतना आसान है आज की डेट में फ्लास्क को समझना, full stack एप्लीकेशंस बनाना पाइथन से, कि आपको इसमें तेज़ी बनानी है, सिंपल सी बात है। तो अभी के अभी क्लॉड यूज़ करो, वी ज़ीरो यूज़ करो, चैट जीपीटी यूज़ करो, फ्लास्क के डॉक्यूमेंटेशन पे जाओ, इस कोड को देखो, सिंपल एक कोड बनाओ, डिप्लॉय करो इस चीज़ को अभी के अभी, मोंगोडीबी ओपन करो, खुद करो, खुद, ये होमवर्क है। हर चीज़ नहीं सीख सकते, लाइन बाय लाइन नहीं सीख सकते, ये तो डेफिनेटली पॉसिबल नहीं है कि आपको एक एक लाइन सिखाई जाएगी। आपको इसे एज अ होमवर्क करना है, डिबगिंग करनी है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। coding का नाम ही डिबगिंग है मेरे भाई, मेरे दोस्त। तो इस चीज़ को जाके बनाओ फटाफट, जैसे मैं बना रहा हूँ। यही तरीका है सीखने का। मान अब मैं आपको एक full stack एप्लीकेशन बता देता हूँ जो डिप्लॉयड है, हमारी वेबिनार मॉडल है। वेबिनार मॉडल में क्या चल रहा है, कुछ भी नहीं है। Index dot H T M L में हमने क्या करा, सारे वेबिनार शो कर दिए, ठीक है। ये एक तरीका होता है, बस सिंटेक्स है ये लिखने का। सिंटेक्स क्या है, for webinar in webinar. So webinars हमारे स्टोर्ड हैं, उसमें क्या करा हमने फॉर लूप चला दिया एक पाइथन का, बस फॉर लूप चलाया, फॉर लूप में शो कर दिया वेबिनार डॉट डिस्क्रिप्शन, बस ये होती है extend dot H T M L. ये आपके टेम्पलेट है, टेम्पलेट इंजन है, बस ये टेम्पलेट इंजन होता है, टेम्पलेट इंजन ऐसे काम करता है, ठीक है। सिंपल सा आपका कॉन्सेप्ट है और कुछ भी नहीं है। टाइटल हमारा ये आ गया, एक्सटेंड हमने base dot H T M L कर दिया, ठीक है। If else भी लगा सकते हो, कंडीशनल रेंडरिंग जिसे हम कहते हैं कि अगर वेबिनार्स अवेलेबल है तो ये शो कर दो, नहीं है तो ये शो कर दो। अब हम टेम्पलेट्स में जाते हैं, अब हम देखते हैं क्रिएट करना है वेबिनार। क्रिएट कैसे करोगे, फॉर्म में मेथड पोस्ट करा क्योंकि हमें ऐड करना है, ठीक है। पोस्ट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें क्रिएट करना है, हमें मोंगोडीबी में ऐड करनी है चीज़, ठीक है। क्रिएट वेबिनार कहाँ पे है, ये मोंगोडीबी का हमने राउटिंग क्रिएट कर रखी है, वो मैं एपीआई वाले फोल्डर में दिखाऊंगा आपको। जो ऐप डॉट पी वाई होगी वहाँ पे क्रिएट वेबिनार क्रिएटेड है, ठीक है। सिंपल सा फॉर्म बना दिया वेबिनार का। और अब हमने क्या करा, जैसे ही क्रिएट वेबिनार कॉल होगा तो कहाँ से कॉल होगा वो दिखा देता हूँ आपको। वो कॉल होगा ऐप डॉट पी वाई में। ऐप डॉट पी वाई में चलते हैं। ऐप डॉट पी वाई में क्या, क्या बताया था मैंने अभी, क्रिएट वेबिनार। तो ये रहा क्रिएट वेबिनार। क्या हो रहा है इसमें, रिक्वेस्ट मेथड अगर पोस्ट है इसका मतलब हमें क्रिएट करना है। इसने क्या करा, रजिस्ट्रेशन लिंक निकाला, वेबिनार का ऑब्जेक्ट बनाया, मोंगोडीबी में इंसर्ट करा, फ्लैश कर दिया और रिटर्न कर दिया, रीडायरेक्टेड। इतना आसान है full stack web application बनाना आज की डेट में। 20 से 25 मिनट में full stack एप्लीकेशन बना सकते हो with H T M L, with Flask, with fully deployed. ये डिप्लॉयड एप्लीकेशन है। मैं आपको इसका इवन वो भी दिखा सकता हूँ, फनल दिखा सकता हूँ पूरा पूरा कहाँ पे डिप्लॉयड है, ये देख लो। पूरी वेबिनार की एप्लीकेशन आपको 15 मिनट के अंदर अंदर दिखा रहा हूँ मैं, देख सकते हैं आप। ये इसमें लॉगिन करना पड़ेगा और लॉगिन के बाद आपको फुल वेबिनार मॉडल दिखने वाला है। तो इतना आसान हो गया। आपको क्विक लर्न करना है, क्विक एआई टूल यूज़ करना है, क्विक समझना है चीज़ों को, राउटिंग क्या होती है, लॉगिन रिक्वायर्ड लिख दिया तो क्या होता है। हमें थ्योरी में नहीं जाना है, हमें ये नहीं पढ़ना है, नोट्स नहीं बनाने हैं कि लॉग इन रिक्वायर्ड का क्या मतलब है, क्या नहीं है, फलाना है, ढिमकाना है। इन चक्करों में पढ़ोगे तो यहीं रह जाओगे। फटाफट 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 हाथ चलाने हैं। Mongo dot D B dot webinars dot find से क्या होगा, फाइंड हो जाएगा। ये बहुत आसान है, ये तो एपीआई दे दे, ये तो आपको एआई बता देगा इसका क्या मतलब है, कैसे लिखना है, फटाफट। ये थोड़ी हमें देखना है कि इसको फाइंड क्यों लिखा है, फाइंड मैनी क्यों नहीं लिखा, फाइंड वन क्यों नहीं लिखा। भाई फाइंड उसका नाम है फंक्शन का, वो हमें वेबिनार के उसमें कॉल करना है। तो मोंगो में डीबी ढूंढा, डीबी में वेबिनार डिफाइंड है, बस। वेबिनार का क्या मॉडल है, वेबिनार में का जो डीबी होगा उसका क्या मॉडल है, जो हम हम यहाँ ऐड कर रहे हैं इसमें, ये मॉडल है इसका। हर हर वेबिनार में क्या क्या आ रहा है, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, यूट्यूब। अब ये कैसे हमने डिफाइंड करा, क्लॉड क्लॉड से पूछ लो, क्लॉड से पूछ लो, I am making a webinar full stack app, give me a webinar object to add in the MongoDB। ये बना के दे देगा आपको, ये लो बना के दे दिया। तो यहाँ से बनवा लो, खुद का दिमाग लगाना, खुद का दिमाग लगा लो, लो जी बन गया सारा आपका, इससे एडवांस बन गया जितना आप सोच रहे थे। मटेरियल्स आ गया, प्राइस सेटिंग, ये देखो कितना प्यारा आ गया, कैसे ऐड करना है वो भी ये बता देगा। तो ये है गेम आजकल का, आप समझ रहे हैं, ये गेम है आजकल का बाबू, जो कौन तेज बनाएगा, कौन तेजी से समझेगा, कौन तेजी से आगे है ना बढ़ेगा। तो ये चीजें हैं भाई, ये चीजें हैं, समझ रहे हो। तो ऐसे बनती है full stack एप्लीकेशन फटाफट। इस चीज को देखो, जिप कोड वगैरह मत मांग लेना कोड का, अच्छे से एआई टूल्स यूज करो। फ्लास्क को समझो, बहुत अच्छी है क्विक लर्निंग के लिए। ऐसा नहीं है कि फ्लास्क जेंगो से तुम्हारी कोई बहुत बड़ी नौकरी लग रही है, क्विक एप्लीकेशंस के लिए, एडिशनल चीजों के लिए सीखना। <coughs> अब आप पाइथन से क्या कर सकते हो, वेब स्क्रेपिंग कर सकते हो, ब्यूटीफुल सूप अवेलेबल है लाइब्रेरी, और बहुत सारी सिलीनियम विलीनियम अवेलेबल होती है जो कि आप यूज कर सकते हो। तो बेसिक एग्जांपल क्या होगा, बी एस फोर इम्पोर्ट करा हमने ब्यूटीफुल सूप से, एक लाइब्रेरी अवेलेबल है जिससे आप स्क्रेप कर सकते हो। यू आर एल रिस्पॉन्स लिया, सूप से ब्यूटीफुल सूप का ऑब्जेक्ट बनाया, पैराग्राफ्स वगैरह फाइंड करे और ये कर दिया। अब अगेन वेब स्क्रेपिंग आपको क्यों करनी है मुझे नहीं पता, बट अगर आपको करनी है तो आप कर सकते हो पाइथन से, है ना। वी जीरो से भी आप सीख सकते हो, तो वी जीरो से भी अगर हम पूछते हैं तो ये भी आपको कुछ ना कुछ रिटर्न कर देगा। बट यूजुअली स्क्रिप्टिंग स्क्रेपिंग ये क्या होता है ना, एडिशनल वर्क होते हैं, ये कभी भी आपको क्या है कि जॉब के कोर के अंदर नहीं काम आने वाले कि आपको कुछ बहुत ही ज़्यादा इससे बड़ी नौकरी लग जाएगी, कुछ लग जाएगी। ऑलवेज गुड टू हैव है ना, गुड टू हैव चीज़ों में है। तो इन चीज़ों को समझो यहाँ पे जा जाके कि कैसे स्क्रेपिंग होती है, ठीक है। कोड्स को स्क्रेप कर रहा है जैसे, है ना, तो ये क्या करेगा, इसके डिव टैग को फाइंड करेगा। ये एक डिव टैग है, ये पी टैग है, ये ए है, है ना, ये यू आर एल है, तो ए से लग बनी होगी। तो एच टी एम एल को स्क्रेप करता है। तो स्क्रेपिंग पाइथन में बड़ी आसान होती है, ब्यूटीफुल सूप करके लाइब्रेरी बनी हुई है।
रिस्पॉन्स रिक्वेस्ट डॉट गेट बनाया, यूआरएल डाली, ठीक है, जो भी रिस्पॉन्स आया उसमें हमने क्या करा, soup dot find all call कर दिया। ये फंक्शन बना हुआ है, फंक्शन बना हुआ है, जितने भी स्पैन होंगे वो आ गए, जितने भी स्मॉल होंगे वो आ गए, जितने भी रेंज में हमने जितने भी हमें कोट्स मिले उन्हें हमें फाइंड कर लिया, ठीक है, तो ये हमारे पास आंसर आ गया। तो ये है इसकी चीज़, है ना। तो इसको आप रन कर सकते हो, शेयर कर सकते हो यहाँ से। तो ये स्क्रेपिंग का गेम है कि भैया स्क्रेप पाइथन वाइथन यूज़ करके स्क्रेपिंग सीख सकते हो, बट अगेन बहुत ज़्यादा ऐसे तो कुछ हेल्प नहीं करेगी, but very good to have. तो इस चीज़ को भी चेक कर लीजिए, आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। ब्यूटीफुल सूप को सीखिए, स्क्रेपिंग को सीखिए, ठीक है। ब्यूटीफुल सूप है, इस पे जाइए, इसकी डॉक्यूमेंटेशन पढ़िए अगर आपको सच में इंटरेस्ट है तो। वैसे तो बहुत ज़्यादा काम की चीज़ नहीं है मोस्ट लोगों के लिए, बट अगर आपको लगता है तो आप यहाँ कर सकते हो डेफिनेटली। काइंड ऑफ ऑब्जेक्ट्स में जाओ, टैग होता है, ठीक है, नेम होता है, एट्रीब्यूट्स क्या क्या आईडी है, एट्रीब्यूट्स निकाल सकते हो, डिलीट कर सकते हो, ठीक है, फलाना ढिमकाना बहुत कुछ कर सकते हो अगेन, राइट। तो एक्सप्लोर करें स्क्रेपिंग को एआई टूल्स से अपने आप डॉक्यूमेंटेशन। अब मैं बता रहा हूँ आपको एआई प्रोजेक्ट्स बना सकते हो बहुत सारे पाइथन से, बहुत सारे एआई प्रोजेक्ट्स बना सकते हो आप। इतनी बढ़िया बढ़िया लाइब्रेरीज आपके लिए अवेलेबल हैं। स्ट्रीमलिट है एक तो पाइथन की, जो कि आप एआई बहुत ज़बरदस्त डेटा ऐप्स बना सकते हो, एआई बेस्ड, विजुअलाइजेशन बेस्ड, बहुत सारी बढ़िया बढ़िया, है ना। Generative AI plus Streamlit is a mix match. और इसके अगर आप कंपोनेंट्स वगैरह में जाओगे तो ये सारी एप्लीकेशंस ना पाइथन में ही बनी हुई हैं। ऑथेंटिकेशन विजेट्स वगैरह अगर आप देखोगे बहुत ही बढ़िया बढ़िया। और इसका आप कोड वोड भी चेक कर सकते हो, देखो कोड भी आप चेक कर सकते हो कैसे बना रखा है लोगों ने, है ना। तो इसमें जाओ, रिएक्ट बेस ये क्या क्या चीज़ें कर रखी हैं, कोड वोड को रीड करो। बट स्ट्रीमलिट एक बेसिकली ना एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप पाइथन का कोड लिख के ये एआई और डेटा बेस्ड ऐप्स बना सकते हो काफ़ी सारी। तो अगर इसकी गैलरी में लेके जाऊँ तो ये है, देखो किस तरीके की एप्लीकेशंस आप बना सकते हैं ना। रोड मैप हो गया, साइड नैप हो गई, प्रिटी मैप हो गया। सोर्स कोड में अगर आप जाओगे तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिलेंगी यहाँ पे जो आपको रीड करनी है। एग्जाम्पल्स में जाओ, ऐप डॉट पी वाई में जाओ तो आपको दिखेगा कि एस डी डॉट करके ना काफ़ी सारी चीज़ें हो रही हैं यहाँ पे। देखो स्ट्रीमलिट को इन्होंने इंपोर्ट कर लिया एस टी में, पाइथन की एप्लीकेशन है। फिर ये क्या करेंगे, सेट का पेज को कॉन्फ़िग सेट कर दिया, मार्क डाउन कर दिया सेट, ठीक है। अब ये क्या कर रहे हैं, देखो S T dot session state का कुछ कुछ कर रहे हैं। तो ये डॉक्यूमेंटेशन पढ़नी पड़ेगी आपको थोड़ी सी, बट ये ज़्यादा मुश्किल नहीं है। स्ट्रीमलिट बहुत अच्छी है, एक डिटेल वीडियो में मैंने डाल रखी है। एस टी डॉट राइट कर सकते हो, फॉर्म बना सकते हो। तो कहने का मतलब है कि you I, you I create कर सकते हो पाइथन से ना, इसमें बहुत ही बढ़िया है। जैसे स्लाइडर व्लाइडर हो गया ना, तो यू आई क्रिएट कर सकते हो काफ़ी सारे। तो ये मेनली उन लोगों के लिए जो पाई जो you know ए आई में इंटरेस्टेड हैं, थोड़ा ए आई we I data based apps बनाना चाहते हैं, डेटा विजुअलाइजेशन है ना, वो सब बनाना चाहते हैं तो स्ट्रीमलिट की एक एप्लीकेशन मैं इसमें ऐड कर दूंगा, आप चेक कर लेना। बट हाँ, ये बहुत बढ़िया है। इसके साथ साथ रेप्लिकेट डॉट कॉम भी, रेप्लिकेट पे ए आई मॉडल्स अवेलेबल है बहुत सारे, तो आप क्या कर सकते हो, लिटरली इस चीज़ को इंपोर्ट करो अपने लैपटॉप पे और कॉपी पेस्ट करो इस चीज़ को, इंपोर्ट करो रेप्लिकेट, डाउनलोड कर लो, पिप इंस्टॉल, आउटपुट लिखो रेप्लिकेट डॉट रन, इसके अंदर मॉडल डाल दो और इनपुट जो भी चाहिए, इनपुट बेसिकली प्रॉम्प्ट चाहिए कि ब्लैक फॉरेस्ट केक बना दे हमारे लिए, तो जनरेटिव एआई की आपके लिए एप्लीकेशन हो गई है, ये बहुत ही शानदार वाली है ना, तो ये बहुत हेल्प करेगा आपको। ये बना सकते हो, बहुत सारी अनलिमिटेड एआई प्रोजेक्ट्स बना दिया, अनलिमिटेड एआई प्रोजेक्ट्स बनाओ आप, है ना। अब देखो आप क्या कर सकते हो, एआई प्रोजेक्ट्स विद क्लॉड हमने बना रखे हैं बहुत सारे, भर भर के भर भर के हमने ये प्रोजेक्ट्स बना रखे हैं। देखो ये आपके लिए गाइड अवेलेबल है हर जगह, तो ये चेक करो, एआई गाइड्स हैं आपके लिए, बहुत कुछ है, माल मसाला इतना ज़्यादा है कि आप सोच भी नहीं पाओगे। तो इन चीज़ों को एक्सप्लोर करना है, रेप्लिकेट को एक्सप्लोर करना है, क्लॉड को एक्सप्लोर करना है, आप किस तरीके के प्रोजेक्ट्स बना सकते हो वो एक्सप्लोर करने हैं, क्रिएटिव प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं, इन्हीं के अंदर क्या है, एआई को घुसेड़ दो अगर आपका मन कर रहा है, ये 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 यही तो डालना है, फ्लास्क के अंदर डाल सकते हो, फ्लास्क एप्लीकेशन से इसे एनेबल करो। आपका ये होमवर्क है आज कि आप ये बनाओ बैठ के कि ये फ्लास्क में हमने क्या करा, फ्लास्क के बैकएंड में डाल दिया, ठीक है। अब नहीं समझ में आ रहा है कैसे करना है, ओके हमने क्या करा, कॉपी पेस्ट करा, ठीक है, integrate this into a Flask backend app, बस हमने ये कर दिया भाई। टूल्स ही तो यूज़ करने आनी चाहिए आज की डेट में, तभी तो फास्टर लर्निंग होगी। और जब ये कर रहा है तो हमने सीख लिया भाई कैसे कर रहा है, सिंपल कुछ भी नहीं कर रहा। एक इसने राउट बनाया जनरेट इमेज का, डेटा लिया जो भी हम सेंड कर रहे हैं, प्रॉम्प्ट लिखा जो भी है उसमें, और हमने क्या करा, जेसनिफाई कर दिया, आउटपुट निकाला, आउटपुट जो भी है वो सेंड कर दिया, रिटर्न जेसनिफाई सेंड कर दिया। तो बस ये है भाई, कुछ भी नहीं है, इतना आसान है, सिर्फ राउट बनाना है, राउट का नाम लिखना है, just like next year define करना है फंक्शन को, जो भी डेटा है उसको लेना जो हम सेंड करेंगे फ्रंट एंड से, आउटपुट लेना है रेप्लिकेट डॉट रन, जो भी हमारा आउटपुट आएगा सेम जो मैंने रेप्लिकेट से कॉपी पेस्ट करा है, उसके बाद हमें रिटर्न कर देना है इस चीज़ को जो भी आएगी। तो अगेन टाइम स्पेंड करना है इस पर, अच्छे से टाइम स्पेंड करो, एक एक लाइन नहीं समझ में आया, for example explain me generate image like a five year old, ये पूछ लो, किससे शर्म है, ए आई टूल से शर्म थोड़ी आती है कभी भी भाई, ये पूछ लो आप। इसको बंद करो, ये बताएगा okay you look at the paper to make sure there is actually a request, if there is a request you put the paper machine, पढ़ो इसको बैठ के बढ़िया, क्यों शर्माना है। तो ए आई टूल्स पाइथन से बहुत ज़्यादा इनेबल हो जाते हैं, बड़े तगड़े तरीके से ध्यान लगाएं इस चीज़।